हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका फिर से एक नई वीडियो पर। तो दोस्तों आप लोगों को मैं बता दूं कि Exit Exam के जो फॉर्म भरने की लास्ट डेट थी वो 13 सितंबर थी और वो अब निकल चुकी है। काफ़ी लोगों ने फॉर्म को फिल किया है, काफ़ी लोगों ने नहीं किया है। अब आपको बता दें कि भाई जब कोई एग्ज़ाम फिल होता है उसका प्रोसीजर होता है, उसके बाद की करेक्शन की डेट वगैरह आती है। अब भाई यहाँ पर हमारे NBEMS की तरफ से करेक्शन की डेट जो है वो भी आ चुकी हैं। आपको बता दें कि अगर आपने ऑनलाइन फॉर्म को भरते समय उसमें कुछ ना कुछ गलतियाँ करी हैं उनको आप अब सही कर सकते हो। तो दोस्तों आज से ही यानी कि 16 सितंबर से आपकी करेक्शन की डेट्स आ चुकी हैं। अब दोस्तों कुछ नियम और शर्तें हैं भाई, आप क्या चीज़ें चेंज कर सकते हो और क्या नहीं कर सकते हो। तो दोस्तों आपको मैं बता दूं कि जैसे कि दोस्तों एडिट विंडो आपकी आ चुकी है, जो लोगों के पेमेंट सक्सेस हो चुके हैं उनमें दोस्तों आप लोगों को क्या करना है, देखो अगर आप कोई भी डॉक्यूमेंट आपने गलत अपलोड कर दिया है उसको आप दोस्तों सही कर सकते हो, ठीक है। फिर से मैं बता दूं कि अगर आपने कोई डॉक्यूमेंट गलत अपलोड कर दिया है आप उसको सही कर सकते हो, लेकिन आप जो चीज़ें नहीं सही कर सकते वो है एक तो अपना नाम, उसके बाद आपकी नेशनलिटी, उसके बाद अपना ईमेल आईडी, मोबाइल नंबर और टेस्ट सिटी। टेस्ट सिटी दोस्तों वो जो आपने एग्ज़ाम सेंटर में चुना होगा, ये चीज़ें आप चेंज नहीं कर सकते। आप चेंज कर पाओगे तो कोई भी डॉक्यूमेंट आप चेंज कर पाओगे। ये जो चीज़ें हैं 16 सितंबर से लेकर 18 सितंबर तक चलेंगी, यानी कि आपके पास पूरे पूरे तीन दिन हैं ये चीज़ें चेंज करने के लिए। 16, 17 और 18 सितंबर तक आप ये चीज़ें चेंज कर सकते हो। उसके बाद दोस्तों अगली हम बात कर लें तो यहाँ पर है कि दोषपूर्ण गलत छवियों को सुधारने के लिए अंतिम संपादन विंडो यानी कि final edit window to rectify incorrect images. तो भाई देखो एक डेट और यहाँ पर इन्होंने दी है। एक तो इन्होंने दिया है कि भाई अगर आपका डॉक्यूमेंट गलत है तो उसका करेक्शन आप 16 से 18 सितंबर में कर सकते हो। फिर एक विंडो यहाँ पर दी है अगर दोस्तों आपकी फोटोग्राफ गलत है या आपका सिग्नेचर गलत है या आपका अंगूठे का निशान जो होता है थंब इम्प्रेशन जिसे बोलते हैं, अगर वो चीज़ें गलत है तो उन्हें आप 24 और 25 सितंबर यानी कि दो दिन में आप उसको सही कर सकते हो, ठीक है। यहाँ पर आप देख सकते हो अपने स्क्रीन पर, यहाँ आप साफ साफ लिखा है कि फोटोग्राफ, सिग्नेचर और थंब इंप्रेशन। देखो बहुत लोग यहाँ पर गलती करते हैं, फोटो स्ट्रेट होना चाहिए, वाइट बैकग्राउंड में होना चाहिए, इस तरीके के हैं लोग बहुत ही सिली सिली मिस्टेक यहाँ पर करते रहते हैं, ठीक है। तो ये चीज़ें आपको संभाल के रखनी है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपका जो प्रवेश पत्र है यानी कि एडमिट कार्ड तीस सितंबर को आ जाएगा। आपकी परीक्षा की डेट तीन चार पाँच अक्टूबर है, आपको पता ही है, हर बार बताते आया हूँ मैं कि आपकी ये डेट्स वगैरह रहने वाली हैं। रिजल्ट आपका आ जाएगा चार नवंबर 2024 को, ठीक है। यानी कि एक महीने के अंदर आपका सारा ये प्रोसीजर हो जाएगा, एग्जाम के बाद आपका रिजल्ट आ जाएगा। उसके बाद दोस्तों आप रजिस्टर्ड फार्मासिस्ट बनने के लिए अपने स्टेट फार्मेसी काउंसिल में अप्लाई कर सकते हो। बाकी उसके बाद आप एक रजिस्टर्ड फार्मासिस्ट बन जाओगे। उसके बाद आप जो करना है आप वो चीज़ें कर सकते हो। तो दोस्तों यही रही आज की अपडेट जो आपको इस वीडियो में बतानी थी। बाकी मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ध्यान रखें, सुरक्षित रहें।